नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का Bright Publication के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है रवि सुमन और अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं Class 10th का अर्थशास्त्र का पांचवा अध्याय, जिसका नाम है रोजगार एवं सेवाएं। इस चैप्टर से जितने भी इंपॉर्टेंट Objective सवाल होंगे उन सभी को अभी हम लोग हल करने वाले हैं और ये सारे सवाल आपके किताब Bright Publication का जो मॉडल पेपर मिला है उससे लिया गया है। तो निश्चित रूप से आप लोग एक एक सवाल को बहुत ही अच्छे से हल कर लेंगे और याद कर लेंगे, क्योंकि परीक्षा के दृष्टि से ये सब बहुत ही ज़रूरी है। और आपका लाइव क्लास भी शुरू होने वाला है, तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का चैनल का लिंक मिलेगा आपको, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपका लाइव क्लास नहीं छूटे। अब आइए सवाल देखते हैं। पहला सवाल है, आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? मैंने आपको पहले भी बताया था, रोजगार के तीन क्षेत्र हैं या फिर आर्थिक विकास के तीन क्षेत्र हैं, है ना, या फिर अर्थशास्त्र के तीन क्षेत्र क्षेत्र हैं। आप जो कहना चाहे वो कह, कह सकते हैं, ठीक है। अब देखना ये तीन क्षेत्र कौन कौन से हैं। पहला जो क्षेत्र है उसको कहते हैं प्राथमिक क्षेत्र या फिर कृषि क्षेत्र, दोनों एक ही बात है। दूसरा जो क्षेत्र होता है उसको कहते हैं द्वितीयक क्षेत्र। क्या कहते हैं? द्वितीयक क्षेत्र या फिर औद्योगिक क्षेत्र। क्या कहते हैं? औद्योगिक क्षेत्र, उसी को कहते हैं, ठीक है। तीसरा जो क्षेत्र होता है उसको कहते हैं सेवा क्षेत्र। क्या कहते हैं? सेवा क्षेत्र या फिर तृतीयक क्षेत्र। सेवा क्षेत्र या फिर तृतीयक क्षेत्र, जिसके अंतर्गत हम लोग कोई नौकरी करते हैं, कोई सेवा देते हैं, ठीक है। तो हमारा सही आंसर है डी। अगला सवाल है, मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं? अब ध्यान से समझना, मानव पूंजी के प्रमुख घटक का क्या अर्थ है? मानव पूंजी, मानव जो है एक संसाधन है और मानव ही सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है। मानव ही किसी वस्तु को संसाधन बनाता है और सेवा क्षेत्र में सबसे ज्यादा महत्व मानव का ही होता है, क्योंकि बिना सेवा क्षेत्र के कोई भी देश का विकास संभव नहीं हो सकता है। तो इसीलिए मानव पूंजी के प्रमुख घटक का अर्थ है कि वैसे घटक जिससे मानव और भी ज्यादा योग्य बनता है और भी ज्यादा बेहतर बनता है। तो ऐसे पांच घटक होते हैं। कितने घटक होते हैं? पांच घटक। कौन कौन सा? पहला होता है शिक्षा, दूसरा होता है स्वास्थ्य, तीसरा होता है प्रशिक्षण। प्रशिक्षण माने कि जिसको ट्रेनिंग बोलते हैं इंग्लिश में, है ना। तो जितना ज़्यादा अच्छा प्रशिक्षण रहेगा उतना अच्छा काम होगा, है ना। तो मानव के विकास के लिए ये सब बहुत ज़रूरी है, मानव की योग्यता के लिए। इसके अलावा आता है प्रवासन। प्रवासन माने कि जब आदमी एक जगह से दूसरे जगह पे काम करने जाता है, है ना। और शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रशिक्षण, प्रवासन और जानकारी, है ना, क्या होता है?
जानकारी। जितनी ज़्यादा जानकारी मनुष्य के पास होगी, मानव के पास होगी, वो उतना ही बेहतर काम कर पाएगा, ठीक है। तो मानव पूंजी के ये पाँच घटक होते हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रशिक्षण, प्रवसन और जानकारी। इसको भी याद कर लेना। कौन बीमारू राज्य नहीं है? इस चारों में कौन बीमारू राज्य नहीं है? बीमारू राज्य का क्या मतलब होता है ये भी समझ लो। बीमारू राज्य मुख्य रूप से वैसे राज्यों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिसका आर्थिक स्थिति बहुत खराब है, माने जहाँ पे बहुत ज़्यादा गरीबी है, जहाँ का विकास नहीं हुआ है, है ना। और मुख्य रूप से ऐसे चार राज्य हैं जिसके लिए बीमारू राज्य शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। एक तो बिहार है, दूसरा मध्य प्रदेश है, तीसरा राजस्थान है। कौन है? राजस्थान है। और चौथा उत्तर प्रदेश है, है ना। चौथा कौन है? उत्तर प्रदेश है, ठीक है। तो चाहे हम लोग, हमारे नेता जितने भी डिंग हाँक ले, लेकिन हम लोग एक बीमारू राज्य में रहते हैं जहाँ पे गरीबी है, भुखमरी है, है ना। तो ये चार राज्य के लिए इस्तेमाल किया जाता है बीमारू राज्य, और बिहार मध्य प्रदेश दिया हुआ है तो ये दोनों हमारा आंसर नहीं होगा, इस दोनों में आंसर चुनना है, कर्नाटक और उड़ीसा में, ठीक है। तो बीमारू राज्य शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है, तो इस दोनों में हम उस राज्य को चुनेंगे जिसकी स्थिति खराब है, है ना। तो उड़ीसा और कर्नाटक में ज़्यादा स्थिति खराब कर्नाटक ही की है, इसलिए हम लोग अपना आंसर चुनेंगे कर्नाटक को, है ना। लेकिन सामान्य रूप से बीमारी रा-, बीमारू राज्य के लिए चार ही राज्य उपयुक्त हैं। कौन कौन? बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, है ना। ये दोनों ऐसे ही बीमारू राज्य के बाहर आते हैं, लेकिन अगर इस दोनों में से किसी एक को चुनना हो तो हम लोग कर्नाटक को चुनेंगे। अगला सवाल है, कौन सी सेवा गैर सरकारी है? गैर सरकारी जो सरकार से जुड़ा हुआ नहीं है, सैन्य सेवा, सैनिक, आर्मी, ये क्या है? सरकारी है, ये सरकार से जुड़ा हुआ है, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। वित्त सेवा माने फाइनेंस, कर्जा देना, उधार देना, फाइनेंस करना, फंडिंग करना, ये भी क्या है? सरकारी सेवा है। बैंकें जो है चूँकि सरकारी होती हैं तो ये भी हमारा आंसर नहीं है। रेल सेवा भी सरकारी होती है, ये भी गैर सरकारी नहीं है। मॉल सेवा, आपके शहर में जो मॉल चलता है, है ना, नज़दीकी शहर में आपके मॉल चलता होगा जहाँ आप लोग फिल्म देखने जाते होंगे, है ना, है ना। घर से निकले ट्यूशन के लिए और धीरे से जो है सो निकल गए हॉल में, है ना, टिकट भी सस्ता हो गया आजकल, तो मॉल में जा कर के फिल्म देखा है, है ना, खूब घूम, घूम फिर आए। तो ये मॉल सेवा जो है ये सरकारी सेवा नहीं है, ये गैर सरकारी सेवा है। गैर माने पर-, गैर सरकारी माने प्राइवेट, है ना। तो सही आंसर है सी। ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? कोयला, पेट्रोलियम, विद्युत। ऊर्जा किससे मिलता है? ऊर्जा माने कि एनर्जी, तो कोयला से भी मिलता है, विद्युत माने कि लाइन, एनर्जी, सॉरी इलेक्ट्रिसिटी, उससे भी मिलता है, और पेट्रोलियम से भी मिलता है। तो तीनों से ऊर्जा मिलता है, तीनों ऊर्जा का स्रोत है, तो सही आंसर होगा डी। अगला सवाल है, विकसित देशों के कार्य बल का अधिकांश भाग कार्यरत रहता है।
विकसित देश जितने भी है उसका अधिकांश भाग माने कार्यबल किसको कहते हैं? कार्यबल बल को ही कार्यशील जनसंख्या कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्यशील जनसंख्या, है ना। आप समझना है ये किसको कहते हैं, कार्यशील जनसंख्या, है ना। तो इसको हम लोग अपने परिवार का उदाहरण लेकर के समझते हैं। मान लो कि हमारे परिवार में कुल आठ सदस्य हैं, है ना। हम लोग ग्रामीण क्षेत्रों में अधिकतर जैसे बड़ा परिवार होता है, तो मान लो कि आठ लोग हैं पूरे परिवार में, इसमें काम करते हैं कितने लोग? दो लोग, है ना। तो यही दो लोग जो है ये कार्यशील जनसंख्या है या फिर कार्यबल है, जो काम करते हैं या फिर कार्य करने के लायक है, काम करने के लायक है, है ना। घर में हमारे जो बुजुर्ग लोग होंगे, है ना, तो वो लोग तो काम नहीं कर सकते हैं ना, तो वो कार्यशील जनसंख्या से बाहर आते हैं। जो काम करते हैं वो कार्यशील जनसंख्या में आते हैं या फिर कार्यबल में आते हैं। तो विकसित देश में अधिकांश कार्यबल जो है वो सेवा क्षेत्र में लगा हुआ होता है। किस क्षेत्र में? सेवा क्षेत्र में, क्योंकि सेवा क्षेत्र ही किसी देश को विकसित बनाता है। डॉक्टर, इंजीनियर, है ना, टीचर, ये सब। चलो अब मान लीजिए कि उद्योग ही चलता है तो उद्योग का भी बहुत ज़्यादा योगदान होता है, लेकिन उद्योग जो है वो सेवा क्षेत्र पर ही टिका हुआ है। कैसे? एक जगह पे सामान बना, उसको दूसरे जगह पे पहुंचाना है, तो कैसे पहुंचेगा? परिवहन से पहुंचेगा, परिवहन सेवा है। मशीन चलाना है, कैसे चलेगा? बिजली से चलेगा। सूचना पहुंचानी है एक जगह से दूसरे जगह, कैसे जाएगा? डाक से जाएगा, फोन से जाएगा, ईमेल से जाएगा। ये सब क्या है? संचार सेवा है, है ना। तो बिना सेवा क्षेत्र के देश का विकास संभव नहीं है, इसलिए सही आंसर है सी। एक अर्थव्यवस्था की आधार संरचना का निर्माण होता है। किसी अर्थव्यवस्था का आधार संरचना का निर्माण किसके द्वारा होता है? कृषि के द्वारा, सेवाओं के द्वारा, उद्योगों के द्वारा या इन सभी के द्वारा? ध्यान समझना, आधार संरचना या फिर आधारिक संरचना इसी को बोलते हैं, या फिर आधारभूत संरचना इसी को बोलते हैं, है ना। अलग अलग किताबों में अलग अलग शब्द इस्तेमाल किया जाता है, ध्यान समझना। आधारभूत संरचना, आधार संरचना या फिर आधारित संरचना उन संरचना रचनाओं को कहते हैं जो कि किसी भी उद्योग के लिए या फिर किसी भी देश के लिए कम से कम आवश्यकता होती है। माने कि कम से कम उसकी आवश्यकता तो है ही, वो मिनिमम नीड है, उसके बिना काम नहीं चल सकता है। जैसे कि कोई उद्योग शुरू करना है तो कम से कम मशीनें तो उसमें होनी ही चाहिए, कम से कम बिजली तो होनी ही चाहिए, कम से कम परिवहन तो होनी ही चाहिए, कम से कम संचार की सुविधा तो होनी ही चाहिए, है ना। तो ये सब बेसिक नीड्स जिसको हम लोग कहते हैं, बुनियादी संरचना भी हम लोग इसको कहते हैं, है ना। तो वो किसके द्वारा, उसका निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? तो सेवाओं के द्वारा, सर्विस सेक्टर जो है उसके द्वारा किया जाता है, है ना। उसमें काम करने वाले जो लोग होते हैं, एम्प्लॉयज, है ना, वो लोग अलग अलग तरह का सेवा देते हैं और तभी जाके कोई अर्थव्यवस्था का निर्माण होता है।
अगला सवाल है, सेवा क्षेत्र का निर्माण होता है। सेवा क्षेत्र जिसको तृतीय क्षेत्र भी कहते हैं हम लोग, है ना, जिसमें हम लोग किसी तरह की सेवा देते हैं, सर्विस देते हैं। परिवहन सेवा द्वारा, तो बिल्कुल ये भी सवाल जवाब सही है हमारा, क्योंकि सेवा क्षेत्र में हम लोग परिवहन सेवा भी देते हैं। तो परिवहन सेवा, परिवहन का अर्थ है एक जगह से दूसरी जगह ले जाना और ले आना। संचार सेवा माने एक जगह से दूसरी जगह सूचना पहुंचाना, जानकारी पहुंचाना, तो ये भी क्या है, सेवा क्षेत्र का निर्माण करता है। वाणिज्य सेवा द्वारा माने कि कॉमर्शियल सर्विस, है ना, माने रुपया पैसे से संबंधित, तो या फिर बैंकिंग सेवा हम लोग कह सकते हैं, बैंक से जुड़ा हुआ सेवा, तो वो भी क्या है, सेवा क्षेत्र में ही आता है। तो सही आंसर है हमारा डी। ये तीनों जो है सो कि सेवा क्षेत्र का निर्माण, इस तीनों में सेवा क्षेत्र का निर्माण होता है। अगला सवाल है, भारत को किस उद्योग के क्षेत्र में अधिक सफलता मिली है, है ना। तो दो ही आंसर आपके पास, या तो कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर किसको कहते हैं, सॉफ्टवेयर किसको कहते हैं, आपको पता होना चाहिए। कंप्यूटर हार्डवेयर कंप्यूटर के वैसे पार्ट को कहते हैं जिसको आप छू सकते हैं, है ना, जैसे कि कीबोर्ड बटन टिपते हैं उसको आप छू सकते हैं तो वो क्या है, हार्डवेयर है। माउस उसको आप छू सकते हैं तो वो भी क्या है, हार्डवेयर है। मॉनिटर उसको छू सकते हैं आप लोग, टीवी उसको छू सकते हैं तो वो भी हार्डवेयर टाइप का ही मशीन है, है ना। उसी तरह से होता है सीपीयू, वो भी कंप्यूटर का पार्ट है, उसको भी आप छू सकते हैं तो हार्डवेयर है। लेकिन सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर कहते हैं जो कंप्यूटर के भीतर काम कर रहा है, उसको आप नहीं छू सकते हैं। जैसे आप कोई गेम खेल रहे हैं तो गेम को छू सकते हैं क्या? नहीं, नहीं छू सकते हैं। जैसे कि आप वीडियो देख रहे हैं तो किसी सॉफ्टवेयर से वीडियो चल रहा है, वीडियो को छू सकते हैं क्या? नहीं ना छू सकते हैं, तो वो है सॉफ्टवेयर, ठीक है। तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में भारत में सॉफ्टवेयर के विकास में सबसे ज़्यादा सफलता मिली है, ठीक है। तो सही आंसर है बी। अगला सवाल है, भारत सरकार ने किस प्रकार की शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित किया? मौलिक अधिकार माने कि वो हमारा अधिकार है, वो हमें सरकार प्रोवाइड करवाएगी, सरकार हमें देगी, है ना। तो भारत में भारत सरकार ने प्रारंभिक शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित किया है, यानी कि प्रारंभिक शिक्षा पहला से पांचवा तक का जो शिक्षा है वो सरकार हमें देती है, प्रदान करती है, ठीक है। ये जो है सो कि मौलिक अधिकार है हमारा, ये हमारे मौलिक अधिकार में शामिल है। तो दसवां का सही आंसर है ए। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, मानव पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक है। आपको इसे पहले ही बताया है कितने घटक है, पांच घटक है। कौन कौन से? स्वास्थ्य, शिक्षा और जानकारी और प्रशिक्षण। स्वास्थ्य, शिक्षा, जानकारी, प्रशिक्षण और प्रवासन, ये पांच जो है मानव पूंजी निर्माण के प्रमुख घटक है। यानी कि मानव की योग्यता इन पांचों चीज़ों से बढ़ती है, तभी जाके सेवा क्षेत्र और भी ज़्यादा बेहतर होता है, तभी देश का विकास होता है।
विगत विगत वर्ष, वर्षों के अंतर्गत बिहार में किस क्षेत्र का सर्वाधिक विकास हुआ है? ये मैं आपको पहले चैप्टर से बताते आ रहा हूँ कि बिहार में सबसे ज़्यादा कृषि क्षेत्र है है ना? माने सबसे ज़्यादा लोग खेती बाड़ी करता है, लेकिन उसमें विकास की संभावना कम है, नुकसान ज़्यादा हो रहा है। उद्योग हमारे यहाँ बिल्कुल भी नहीं है। चीनी उद्योग था जो कि लगभग लगभग अब बंद हो चुका है। तो हम लोगों के पास नौकरी करने के अलावा कोई दूसरा उपाय नहीं है। तो हम लोग कहाँ हैं? सेवा क्षेत्र में सबसे अधिक विकास कर रहे हैं। अगला सवाल है, जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत कब की गई थी? जवाहर रोजगार योजना लोगों को रोजगार देने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ तिरासी में। कब शुरुआत की गई थी? उन्नीस सौ तिरासी में। तो याद कर लीजिए, जवाहर रोजगार योजना कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में। जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरासी में। इस चैप्टर में आपको कुछ ज़्यादा ही आ, साल याद करना पड़ेगा, लगभग चार पाँच, तो ध्यान से याद करना। उन्नीस सौ तिरासी में जवाहर रोजगार योजना। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना किस महापुरुष के नाम पर रखा गया है ना? इसी रोजगार, इसी गारंटी रोजगार योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में मजदूरों को रोजगार की गारंटी दी जाती है और ये महात्मा गांधी के नाम पर शुरू किया गया है, जिसको कि मनरेगा भी कहते हैं हम लोग, ठीक है? क्या कहते हैं? मनरेगा। तो सही आंसर है ए। अगला सवाल है, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, ये भी आपको साल याद करना है, किस वर्ष शुरू की गई थी? तो स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना शुरू की गई थी उन्नीस सौ संतानवे में, 1997 में, है ना? कब शुरुआत हुई थी? उन्नीस सौ संतानवे में, याद कर लीजिए। शहरी रोजगार योजना कब शुरू हुई? उन्नीस सौ संतानवे में, 1997 में। अगला सवाल है, भारत की अधिकांश जनसंख्या अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में संलग्न है? ये भारत की बात हो रही है, पूरे भारत की। तो भारत एक ग्रामीण देश है, माने कि कहा भी जाता है कि भारत गांवों का देश है, है ना? तो भारत गांवों का देश है और गांवों में क्या होता है? खेती बाड़ी होती है। तो गांवों में सबसे ज़्यादा लोग जो है वो कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, इसलिए भारत की अधिकांश जनसंख्या है जो है वो कृषि क्षेत्र में संलग्न है, यानी कि प्राथमिक क्षेत्र में संलग्न है। कृषि कृषि क्षेत्र को ही प्राथमिक क्षेत्र भी कहा जाता है। तो सही आंसर है इसका ए। अगला सवाल है, वर्तमान में सकल घरेलू उत्पाद, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? सकल घरेलू उत्पाद, ठीक कर लो आप लोग। सकल घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र का योगदान कितना है? सकल घरेलू उत्पाद का अर्थ है कि देश के अंदर, देश के अंदर जितनी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हो रहा है उसके मूल्यों का योग, इसी को कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद, ठीक है। तो सकल घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र का बहुत ज़्यादा योगदान होता है। कितना होता है? तो लगभग 50 प्रतिशत से भी अधिक। देश के अंतर अंदर सेवा क्षेत्र का योगदान सकल घरेलू उत्पाद में 50 प्रतिशत से भी अधिक होता है, याद कर लो। अगला सवाल है, आवास की समस्या के समाधान के लिए राष्ट्रीय आवास नीति की घोषणा कब की गई थी?
राष्ट्रीय आवास नीति की घोषणा की गई थी उन्नीस में, है ना। और ये आवास की समस्या के समाधान के लिए इसकी शुरुआत की गई थी, ताकि देश में जितने भी लोग हैं जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है, उनको सरकारी योजना के तहत रहने के लिए घर दिया जाए या फिर घर बनवाने के लिए पैसा दिया जाए, ठीक है। तो इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस में। निम्नलिखित में से कौन सरकारी सेवा के अंतर्गत आता है? सरकारी सेवा के अंतर्गत कौन आता है? गवर्नमेंट सर्विस, माने सरकार का, सरकार जो सेवा दे रही है हमको। स्वरोजगार का अर्थ है जो रोजगार हम खुद कर रहे हैं, तो इसका सरकार से कोई लेना देना नहीं है। चिकित्सा जो है वो सरकार की तरफ से भी दिया जाता है, लेकिन वो प्राइवेट भी होता है। होटल जो है वो प्राइवेट होता है। रेल सेवा जो है वो सरकारी सेवा के अंतर्गत आता है। रेल सेवा सरकारी सेवा के अंतर्गत आता है, लेकिन अभी इसका भी निजीकरण शुरू हो गया है। तो हम लोग आंसर लिखेंगे बी, रेल सेवा सरकारी सेवा के अंतर्गत आता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में कौन सी सेवा गैर सरकारी है? फिर उस, फिर उसी तरह का प्रश्न है, ये उसमें पूछा था सरकारी, इसमें बताना है गैर सरकारी, है ना, कि जो सरकारी नहीं है, तो इसमें कौन सा सरकारी नहीं है? सैन्य सेवा, आर्मी, मिलिट्री सरकारी है, तो गैर सरकारी वो नहीं है, हमारा आंसर नहीं होगा। सुरक्षा सेवा, देश की रक्षा करना, ये भी सरकारी है। व्यापार सेवा, ये सरकारी नहीं है, तो यही है हमारा सही आंसर। व्यापार करना, बिजनेस करना, ये सरकारी थोड़े है, तो गैर सरकारी है। रेल सेवा की भी क्या है? सरकारी है, तो गैर सरकारी कौन हुआ? व्यापार सेवा जो है वो गैर सरकारी हुआ, तो सही आंसर है हमारा सी। अगला सवाल है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, इतना बड़ा नाम सुन के कंफ्यूज मत हो जाओ, डराओ डराओ मत, है ना। ई एनसीईआरटी का पूरा नाम है, किसका? एनसीईआरटी, जिसका किताब तुम लोग पढ़ता होगा, है ना। एनसीईआरटी जिसका फुल फॉर्म है National Council of Educational Research and Training, उसी को हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, ठीक है। तो एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी बताओ? एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी 1961 में। कब हुई थी? 1961 में, है ना। एनसीईआरटी की स्थापना की गई थी उच्च शिक्षा में बेहतरी लाने के लिए, है ना, और जितने भी अनुसंधान है वो करने के लिए, शोध करने के लिए, और फिर बताने के लिए कि भाई शिक्षा को किस तरह से सुधारा जा सकता है। तो एनसीईआरटी की किताबें आती हैं, हम लोग पढ़ते हैं। तो सही आंसर है इसका सी। निर्मल भारत निर्माण की योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? निर्मल भारत निर्माण योजना, इसकी शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ये भी साल वाला प्रश्न है, ये भी आपको याद करना है। बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस, ऑप्शन है उन्नीस सौ नब्बे, दो हज़ार, दो हज़ार दो और दो हज़ार चार। सही आंसर है दो हज़ार दो। निर्मल भारत निर्माण योजना की शुरुआत की गई थी 2002 में। याद कर लीजिए, निर्मल भारत निर्माण योजना की शुरुआत की गई थी 2002 में। अगला सवाल है, सेवा क्षेत्र के विकास के लिए किसका विकास अधिक आवश्यक है? सेवा क्षेत्र में विकास के लिए, सेवा क्षेत्र का मतलब क्या है? सेवा देना, सर्विस देना, जैसे कि बैंकिंग सेवा, नौकरी करना, परिवहन सेवा, है ना, संचार सेवा। तो इन सब में विकास कब होगा, इन सब का अधिक विकास कब होगा, कैसे होगा बताइए।
इन सारी सेवाओं को कौन देता है? कोई ना कोई आदमी देता है, कोई ना कोई मनुष्य देता है। तो मनुष्य की योग्यता जितनी अधिक होगी, है ना, मनुष्य को जितनी ज़्यादा जानकारी होगी, मनुष्य का शिक्षा जितना ज़्यादा होगा, मनुष्य का स्वास्थ्य जितना अच्छा रहेगा, सेवा क्षेत्र उतना ही ज़्यादा विकास करेगा। ठीक है, तो सही आंसर कौन है इसका? सी, मानवीय संसाधनों के विकास से ही सेवा क्षेत्र का विकास हो सकता है। सही आंसर हमारा सी। अगला सवाल है, हमारे देश में सर्व शिक्षा अभियान प्रारंभ हुआ था कब? सर्व शिक्षा अभियान जिसके तहत सभी के लिए शिक्षा का प्रावधान किया गया था और शिक्षा में विकास देखा गया था ना। तो ये सर्व शिक्षा अभियान जो है, ये जैसे आप लोग देखते होंगे ना, आप लोग के स्कूल में ऐसे बना रहता होगा, कोई पेंटिंग हुआ है ना, ऐसे को पेंसिल बन गया, यहाँ पर एगो लड़का बैठा है, यहाँ पर एगो लड़की बैठी है, यहाँ पर लिखा हुआ सर्व शिक्षा अभियान, है ना। तो यही वाला सर्व शिक्षा अभियान है जिसके अंतर्गत लोगों को सभी के लिए शिक्षा का प्रावधान किया गया मुफ्त में, प्रारंभिक शिक्षा का, है ना। और इसकी शुरुआत हुई थी 2001 में, यानी पहला से पांचवा क्लास तक के बच्चों को सभी को मुफ्त में शिक्षा देने का प्रावधान आया था 2001 में। तो सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ हुआ था 2001 में, याद कर लो, जिसके अंतर्गत हम सभी को शिक्षा मिला हुआ फ्री में। अगर हम लोग सरकारी स्कूल में पढ़े हो तब, आप लोगों में से कई लोग प्राइवेट वाले भी होंगे। भारत के कार्यबल अथवा कार्यशील जनसंख्या का कितना प्रतिशत कृषि क्षेत्र में संलग्न है? याद रखना, कार्यबल अथवा कृषि कार्यशील जनसंख्या का मतलब मैंने आपको इससे पहले भी बताया था, जो जनसंख्या काम कर रही है ना, और जो जनसंख्या काम कर रही है उसका लगभग 90% जो है भारत में वो कृषि क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, यानी कि खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ है। लगभग कितना? 90%। ये पूरे भारत की बात हो रही है, बिहार की नहीं, पूरे भारत की। तो पूरे भारत में लगभग 90% से भी अधिक कार्यशील जनसंख्या जो है वो जुड़ी हुई है किस चीज़ से? कृषि क्षेत्र से, खेती बाड़ी से, पशुपालन से, मछली पालन से, कुक्कुट पालन से, इन सारी चीज़ों से। अगला सवाल देखिए, ग्रामीण सड़कों का निर्माण किस योजना के अंतर्गत किया जाता है? गांव में आप जाते होंगे तो बोर्ड लगा हुआ रहता होगा, प्रधानमंत्री सड़क निर्माण योजना, प्रधानमंत्री सड़क निर्माण योजना। तो सही आंसर है बी, है ना। ग्रामीण क्षेत्रों की अधिकतर सड़कें जो है वो प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत निर्माण किया जा रहा है। तो सही आंसर है बी। अगला सवाल देखिए, देश का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी तथा सॉफ्टवेयर शक्ति, है ना, याद रखना इस सवाल को याद रखना और याद होगा भी, सूचना प्रौद्योगिकी और सॉफ्टवेयर शक्ति का प्रतीक बन गया है बेंगलुरु। कौन? बेंगलुरु। यानी बेंगलोर जो है वहाँ पे सबसे ज़्यादा सॉफ्टवेयर कंपनियाँ हैं, है ना, लगभग जितनी भी सॉफ्टवेयर कंपनियाँ हैं उन सब का ऑफिस वहाँ पे खुला हुआ है। और सूचना प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी के मामले में बेंगलोर जो है वो बहुत आगे है, सभी राज्यों से आगे है। सही आंसर है इसका सी। अगला सवाल है, भारत का परिवहन सेवाओं में कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? परिवहन सेवा मतलब माने कि हम लोग को कहीं जाना रहता है एक जगह से दूसरे जगह, तो किस सेवा का इस्तेमाल हम लोग सबसे ज़्यादा कर, करते हैं? सड़क का, रेलवे का, जहाज रानी का या नगर विमान का, है ना।
ध्यान से समझना, सड़क का भी इस्तेमाल हम लोग करते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा हम लोग रेलवे का इस्तेमाल करते हैं। और जहाज़ रानी का, यानी समुंदर में तो जाते नहीं हम लोग ज़्यादातर, है ना। सड़क का भी इस्तेमाल हम लोग कर, कम करते हैं, रेलवे का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। क्यों? क्योंकि जब भी दूर दराज कहीं जाना आना रहता है तो रेलवे जो है थोड़ा सस्ता भी पड़ता है और जल्दी भी पहुंचा देता है और कभी देर से भी पहुंचाता है, है ना। तो रेलवे हालांकि सस्ता है और सुलभ है, आराम से आदमी बैठ के सो के चला जाता है, तो इसलिए बात उत करते चला जाता है एकदम पूरा, है ना, मस्ती करते, खाते पीते, चाय वो पीते, है ना। तो इसलिए अब ऑटो में बैठ के चाय थोड़े पी पाएंगे, ट्रेन में बैठ के पी सकते हैं। तो सड़क मार्ग से ज़्यादा हम लोग इस्तेमाल करते हैं रेलवे का। रेलवे मार्ग जो है भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। देखते हैं ना, रेलवे में टिकटें नहीं मिलता है, दिल्ली जाना है तो महीना भर पहले टिकट करवाना पड़ेगा, है ना। तो रेलवे में बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। तो रेलवे जो है वो भारत में के जितने भी परिवहन सेवाएं हैं उसमें सबसे ज़्यादा सर्वाधिक प्रचलित है, महत्वपूर्ण है। भारत का पहला टेलीविज़न केंद्र कहाँ स्थापित हुआ था? पहला टेलीविज़न केंद्र, टेलीविज़न जो टीवी का फुल फॉर्म होता है टेलीविज़न, ठीक है। तो सबसे पहले टेलीविज़न केंद्र जो है वो दिल्ली में स्थापित हुआ था। कहाँ पे? दिल्ली में, याद कर लो। भारत का पहला टेलीविज़न केंद्र स्थापित हुआ था दिल्ली में। अगला सवाल है, सरकार ने राष्ट्रीय पोषण सहयोग कार्यक्रम अथवा मध्यान्ह भोजन, मध्यान्ह भोजन है ना, मध्यान्ह भोजन योजना आरंभ किया है, कब किया है बताइए। मध्यान्ह भोजन का मतलब समझ रहे होंगे आप लोग, तो आप सब लोग जानते ही होंगे। जब स्कूल में, सरकारी स्कूल में टिफ़िन होता है, माने कि इंटरवल होता है, तो सबको खाना खिलाया जाता है, भोजन मिलता है, तो उसी को कहा जाता है मध्यान्ह भोजन। क्या कहा जाता है? मध्यान्ह भोजन। तो मध्यान्ह भोजन योजना जो है वो राष्ट्रीय पोषण सहयोग कार्यक्रम, दोनों एक ही योजना का नाम है। और इसी योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्र के स्कूलों में बच्चों को टिफिन के समय भोजन दिया जाता है, खाना खिलाया जाता है, है ना। इसकी शुरुआत हुई थी अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से, याद कर लो कब शुरुआत हुई थी? अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से, है ना। पहले अनाज दिया जाता था महीने में एक बार, है ना, फिर उस अनाज के साथ कुछ पैसे भी दिया जाता था, लेकिन अब है कि आपको स्कूल में ही खाना दिया जाता है। आप स्कूल में ही खाना खाइए आराम से, मस्त हो गए, ठीक है। तो ये है इसका सही आंसर। अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से राष्ट्रीय पोषण सहयोग कार्यक्रम या मध्यान्ह भोजन योजना की शुरुआत हुई थी। तो इस तरह से चैप्टर पाँच में जितने भी इंपॉर्टेंट Objective सवाल थे हमने उन सबको हल कर लिया है, सबको एक्सप्लेनेशन के साथ देख लिया है। इसके बावजूद भी अगर आपको कोई समस्या होगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। लाइव क्लास के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं आप लोगों से फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ध्यान रखिए।